Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अलग अलग वीडियो के कमेंट्स में मुझे क्वेश्चन पूछ रहे कि सर NHB जो है असिस्टेंट मैनेजर उसका एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि आपको पता है इसका नोटिफिकेशन काफ़ी पहले आया था और आप सबने देखा ही होगा कि RBI का एग्ज़ाम हो, NABARD का एग्ज़ाम हो, SEBI हो, IFSC हो, NAFED हो, सारे के सारे एग्ज़ाम्स के मैंने ऑलमोस्ट करेक्ट डेट्स बता दिए और उसी डेट पे एग्ज़ाम हो रहा है। और पिछले 8-10 साल से मैं RBI grade B की भी एग्जैक्ट वैकेंसी आपको बता रहा हूँ। This year भी मैंने जो एग्जैक्टली बताया था कि 66, वो आपको नहीं देखा होगा। उसके बाद मैंने SEBI का भी बताया था, NABARD का भी बताया हुआ है। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन मुझे जो अलग अलग रिसोर्सेज से मिलती है मैं आपको वो आपसे शेयर करता हूँ। पर्पज़ एक ही है कि आप आपका प्लान कर सके, पढ़ाई का प्लान कर सके, मल्टीपल एग्जाम्स आती है, आप अपना प्रायोरिटी सेट कर सके। तो उसी डायरेक्शन में अभी हम देखते हैं यहाँ पर कि NHB जो उसका नोटिफिकेशन आया हुआ है AM assistant manager post का, उसका टेंटेटिव एग्जाम एक्सपेक्टेड कब होगा। और इसी वीडियो में हम देख लेंगे कि NHB जो है आपको पता है ये ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है और इसका ऑफिस मेन हेड क्वार्टर कहाँ है आप सबको पता होगा, दिल्ली में है। और बाकी पूरे इंडिया में कहाँ कहाँ इसके ऑफिसेस है और उस ऑफिस में कितने लोग काम करते हैं। लास्ट ईयर भी मैंने ये वीडियो बनाया था और उस टाइम 199 लोग थे, अभी 248 लोग यहाँ पर हुए हैं। तो जो 49 लोगों का रिक्रूटमेंट हुआ है पिछले साल में, वो सारे लोग कहाँ कहाँ पोस्ट हुए, इससे आपको ये पता चलेगा कि आप जिस एरिया में रहते हैं उसके आसपास NHB का ऑफिस है या नहीं है। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। और ये आपको पता है हम इस पोस्ट के बारे में बात कर रहे हैं, असिस्टेंट मैनेजर स्केल 1 जनरलिस्ट है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे SC category की 4 पोस्ट है, ST की एक भी नहीं है, OBC NCL, EWS, UR और टोटल 18 है, इंक्लूडिंग फिजिकल हैंडीकैप की VI visually impaired category की एक सीट। और यहाँ पे ये आपको पता है डॉक्टर शर्मा सर ixamBee में फैकल्टी है और ये ED रह चुके हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी कि सेकंड टॉप मोस्ट लेवल की पोस्ट होती है। उन्होंने वीडियो बनाया हुआ है, आगे भी जाके वो वीडियो बनाएंगे। ये वीडियो का लिंक मैं कमेंट सेक्शन में देता हूँ, अदरवाइज आप सर्च करके भी देख सकते हैं। ये आपको देखना, इससे आपको पता चलेगा NHB के बारे में। उसके बाद लास्ट टाइम जो यहाँ पे इसका रिक्रूटमेंट हुआ था, हमारे एक कुछ यहाँ पे टोटल 7 स्टूडेंट सक्सेस हुए थे। आपको पता है पूरे जेन्युइन हमारे रिजल्ट्स आते हैं और ये इंटरव्यू है और इन्होंने हिंदी में इंटरव्यू दिया है। आप भी इंटरव्यू हिंदी में दे सकते हैं, बिल्कुल लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। और अभी आते हैं ये इम्पोर्टेंट मेन जो टॉपिक है कि एग्ज़ाम जो डेट है वो 3 अक्टूबर है 2024, टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट है और ये थर्सडे को है। इन बिटवीन भी आपको पता है, इन बिटवीन भी एग्ज़ाम्स होती है। ये देखिए, ये मैंने वीडियो लास्ट टाइम बनाया था, यहाँ पे फ़ोटो है सर का, डॉक्टर संजीव शर्मा सर का। उसके बाद मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, वो टॉप लेवल की पोस्ट है, और सेकंड नंबर पे डॉक्टर संजीव शर्मा रह चुके हैं। और अभी 248 है प्रेजेंट स्टेट, और जो यहाँ पे लिखा है 49 ऑफिसर्स पिछले एक साल में ज्वाइन किए हैं, और अगर आप दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो 49 आता है। तो अगर आप देखेंगे लास्ट टाइम जो 49 लोग आए वो कहाँ कहाँ ज्वाइन किए, मैक्सिमम दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली में हेडक्वार्टर है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो 60% जो ऑफिसर्स हैं वो दिल्ली में हैं। उसके बाद 2 नंबर पे आता है 25 वैकेंसी मुंबई में है, फिर चेन्नई में आप देखिए यहाँ पर मतलब इनका ट्रांसफ़र हुआ होगा या रिटायर्ड हुए होंगे। उसके बाद कोलकाता में कितने लोग हैं, यानी कि कलकत्ता में 2 लोग गए हैं, बेंगलोर में गए हैं, लखनऊ में गए, भोपाल में गए, उसके बाद चंडीगढ़ में गए, गुवाहाटी है, जयपुर है, रायपुर है, अहमदाबाद है, भुवनेश्वर है, और रांची और त्रिवेंद्रम का जो तिरुवनंतपुरम का जो ऑफिस है वो लास्ट टाइम नहीं था, इस बार नया ऑफिस ओपन हुआ है। तो पूरे इंडिया में स्प्रेड है, लेकिन मेजोरिटी अगर आप देखेंगे दिल्ली और मुंबई मिला के मैक्सिमम 70-75% पोस्ट 2 सिटी में, लेकिन बाकी सिटीज़ में भी ऑफिस है, तो आके जाके वहाँ पे चांस हो सकता है। तो ये एग्ज़ाम डेट है, अभी टेंटेटिव है मोस्टली, लेकिन आपको पता है मैंने जितने भी टेंटेटिव बोला है वो टेंटेटिव बोलना पड़ता है, क्योंकि आगे जाके कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ की वजह से चेंज होने का चांस होते रहता है। और यहाँ पे आप देखो 15 रीजनल ऑफिसेस हैं और ये सारा इन्फॉर्मेशन है। और एक्चुअली ये ना अगर आप देखेंगे इतना एनालिसिस कोई करता नहीं है, मुझे एक्चुअली पर्सनली इसमें बहुत मज़ा आता है तो मैं करता हूँ ये, और मेरा भी इसमें इंटरेस्ट है, मतलब एनालिटिक्स जो है ना वो एनालिसिस करने में मुझे मज़ा आता है। ये कोई करेगा नहीं क्योंकि इसको बहुत टाइम लगा है, 2 से 3 घंटे लगे ये सारा करने में। वो जाओ ऑफिस डायरेक्टर ओपन करो, एक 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 करके गिनो, ऐसा कि यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, करेक्ट, ये दिया हुआ नहीं कभी कहीं पे, ये पर्सनली एक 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 गिन के किया हुआ है, ठीक है, आपके लिए, क्योंकि आपको इसका कोई फ़ायदा हो। बाकी कोई भी अगर आपको डाउट है इसके बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.